Hello everyone and welcome back to our channel. आज के इस शो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही यूजफुल गैजेट के लिए, जो कि आज के टाइम में मुझे लगता है one of the most important gadget है, स्पेशली जिस जगह हम लोग रहते हैं वहाँ पे। हम लोग रहते हैं राजस्थान में, जयपुर में, और गर्मियों में यहाँ पे स्पेशली बहुत ज़्यादा पावर कट होती है। देर के लिए नहीं होती है लेकिन फ्रीक्वेंट पावर कट होती है, दो मिनट की, पाँच मिनट की। अब आप ऑफिस में हैं, कुछ कर रहे हैं, इंटरनेट एकदम से डाउन हो जाता है और उस टाइम पे आप अगर किसी कॉल पे हैं, मीटिंग में हैं तो वो खत्म हो जाता है। अगर आप पर्सनल पर्पस के लिए कोई चीज़ डाउनलोड कर रहे हैं या कुछ देख रहे हैं तो वो ऑल ऑफ अ सडन एक लैग आ जाता है जब तक आप फोर जी पे स्विच करेंगे। तो इन चीज़ों को ओवरकम करने के लिए मैंने एक प्रोडक्ट मंगाया है और वो दिखता है ऐसा। ये है Ambrane का पावर पैक। बेसिकली एक मिनी UPS है, Ambrane ब्रांड है जिसका मिनी UPS मैंने मंगाया। ये स्पेसिफिकली Routers के लिए बनाए हैं, इसको आप पावर बैंक की तरह यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसके साथ सपोर्टेड जो डीसी केबल है उससे आप मल्टीपल Router, मल्टीपल ब्रांड्स के Router भी कनेक्ट कर सकते हैं। ये मैंने दो इसलिए मंगाए हैं शुरू में टेस्ट करने के लिए कि इसकी कैपेसिटी कैसी रहती है, और मैंने इसलिए भी मंगाए क्योंकि हमारे घर में मैंने पिछले वीडियोज़ में बताया था हम लोग मैश Routers यूज़ करते हैं। हमारे यहाँ पे ओवरऑल एक से कई ज़्यादा Routers हैं, तो एक लगा के तो हमारे पार नहीं पड़ने वाली थी, इसलिए मैंने ट्रायल के लिए दो मंगाए। अगर ये अच्छा रहा तो मैं दो और मंगाऊंगा ताकि हमारा पूरा मैश नेटवर्क कवर हो सके। तो अगर हम बात करते हैं इसकी, इसकी मैं unboxing अभी करूंगा आपके सामने, लेकिन मैं बता दूं यहाँ पे सबसे बड़ी ब्रांडिंग जो आपको दिख रही है वो है मेड इन इंडिया की। ये ऐसा नहीं है कि हम लोग सिर्फ मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स ही यूज़ करते हैं। आजकल आप बाजार में देखेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत ज़्यादा मेड इन चाइना है, लेकिन मेड इन इंडिया होता है तो आपको ज़्यादा अच्छी फीलिंग आती है। तो ये मेड इन इंडिया है Ambrane का। इससे आपको मिलता है up to five hours of power backup जो कि कंपनी क्लेम करती है। और मेरे को इसलिए भी लगा ये इंप्रेसिव क्योंकि इसमें है सिक्स थाउजेंड एम ए एच की बैटरी, छह हज़ार एम ए एच। मार्केट में जो Routers के UPS आते हैं, मिनी UPS, जनरली उनकी बैटरी रहती है दो हज़ार एम ए एच की, लेकिन इसकी है पूरी छह हज़ार एम ए एच की, जिससे आपको अप टू फाइव आवर्स का बैकअप मिलता है। और ये जो मिनी UPS है ये सपोर्ट करता है बारह वोल्ट तक के Routers। तो प्राइमरीली जितने भी Routers मार्केट में होते हैं अधिकतर बारह वोल्ट तक के होते हैं, तो आप इसको सीमलेसली यूज कर सकते हैं। अब मैं इसको अनबॉक्स करता हूं और आपको दिखाता हूं कि इसके अंदर क्या-क्या आता है। तो हम करते हैं अब इसको अनबॉक्स। तो ये बहुत छोटा सा पैकेट आता है जो दिख रहा है, यहाँ पे Ambrane की सील लगी हुई है। इस पे जो इसकी प्राइस लिखी हुई है वो टू फोर नाइन नाइन लिखी हुई है, मतलब ऑलमोस्ट ढाई हजार रुपए। मैंने अमेजोन से इसको ऑर्डर किया है नौ सौ निन्यानवे का, नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन का। ये यहाँ पे कुछ इसके स्पेसिफिकेशंस लिखे हुए हैं, जैसे कि जीरो लैग स्विचिंग है क्योंकि ये डायरेक्टली Router में कनेक्ट होता है और अप टू फाइव आवर्स है। चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो मैं कटर से इसकी जो कंपनी सील है उसको ओपन कर लूँगा। ओके, ये हम हटा देंगे। तो आपको इसका साइज़ दिख रहा होगा, बहुत ही इम्प्रेसिव, बहुत छोटा सा है, एक पाम के साइज़ का है। और अगर इसमें छह हज़ार एम ए एच की बैटरी है तो उससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए एक Router के लिए। ओके, ऑलराइट, तो ये मैट फिनिश है, यहाँ पे ऐसी लाइंस हैं जो आपको दिख रही होंगी। यहाँ पे Ambrane की ब्रांडिंग हो रखी है, आपको दिख रहा है ये 12 वोल्ट UPS क्लियरली लिखा हुआ है। ये 12 वोल्ट UPS का है। इस पे पावर इनपुट आउटपुट रेटिंग्स भी दी हुई हैं। इनपुट है 12 वोल्ट DC, आउटपुट DC है 12 वोल्ट। यहाँ पे आई थिंक ये वारंटी की सील है क्योंकि ये होलोग्राम सील है। यहाँ पे इसका स्क्रू होगा आई एम श्योर। और अगर आप इस साइड में देखेंगे तो यहाँ पे मिलता है आपको एक इनपुट और आउटपुट की जैक्स जहाँ पे लगेंगी, जो कि एक जाएगी पावर सप्लाई में और एक जाएगी राउटर में। ये स्विच है जिसके थ्रू आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। अगर मैंने ऑन किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लाइट पावर ऑन हो गई है क्योंकि ऑलरेडी थोड़ा बहुत चार्ज्ड होगा। इस वाली साइड देखें तो यहाँ पे इसकी सारी वार्निंग्स और ये सब लिखी हुई है कि कैसे यूज करना है, पानी में यूज नहीं करना, जो बेसिक्स डूज एंड डोंट्स होते हैं। और देखते हैं बॉक्स में आता है फिर ये जो कि होगी केबल्स। इन्होंने यहाँ पे अच्छे से लिखा हुआ है hey don't forget me too, ताकि आप ये बॉक्स फेंक ना दें। ऑलराइट, तो ये मल्टी केबल्स हैं इसमें अलग-अलग तरह की जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि राउटर्स की थोड़े से अलग जैक होते हैं अलग-अलग ब्रांड के राउटर्स के। तो यहाँ पे आपको तीन मिल जाती हैं। अब इनमें से एक इनपुट के लिए है, एक आउटपुट के लिए है, तो आप वो उस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इसको इंस्टॉल करूँगा और फिर देखूँगा कि कितना बैकअप देता है, और मैं उसके लिए अलग से एक रिव्यू बनाऊँगा आप लोगों के लिए कि वो किस तरह का है। ऑलराइट, इन्होंने यहाँ पे एक छोटा सा ये भी दिया है पैम्पलेट जिस पे लिखा है if you have any query आप उनको ईमेल कर सकते हैं। उनका कस्टमर सर्विस नंबर भी है, क्यूआर कोड भी है। और अगर आप इसका प्रोडक्ट को रिव्यू करना चाहते हैं तो आप इसको ऑनलाइन इसके लिए रिव्यू भी दे सकते हैं।
तो अब मैं इसको यूज़ करूंगा इस मिनी UPS को अपने राउटर के साथ, और आप लोगों को थोड़े दिन बाद इसका रिव्यू देके बताऊंगा कि ये कितने आवर्स चल रहा है, यूज़फुल गैजेट है भी कि नहीं। मुझे लगता तो है कि यूज़फुल निकलेगा। अगर आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन हो इस प्रोडक्ट से रिलेटेड तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप लोगों को ये छोटा सा रिव्यू पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching. Bye bye.